परिचाए सुप्रभात पिता जी, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ करण, पर तुम कहा जा रहे हो? मैं बाजार से प्लास्टिक बैक लेने जा रहा हूँ. तुम्हें प्लास्टिक बैक को नहीं अपनाना चाहिए. परन तु क्यों पिता जी? प्लास्टिक हमारे परिया वरन के लिए बहुत हानिका रखें. एक बार इस्तेमाल के बाद अधिकतर प्लास्टिक बैक भराई कच्रे में चले जाते हैं. और यदि इनको जलाया जाए, तो इनसे जहरीली कैसे निकलती हैं, जो वाता वरन के साथ साथ मनुश्यों के स्वास्ट के लिए खतरनाक होती हैं. ठीक है पिता जी? मैं आज से प्लास्टिक बैक का प्रयोग नहीं करूंगा. इस अध्याए में आप परिया वरन के मुद्दों की जानकारी प्राप्त करेंगे. उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. ठोस अप्षिस्ट का वालन करना, क्रिशी रसाइनों की व्याख्या करना, रेडियो धर्मी अप्षिस्ट पर चर्चा करना, ग्रीन हाउस प्रभाव वा वैश्विक उश्णता की व्याख्या करना, ओजोन परत के अप्रदन का वणन करना, जल भराव एवं मिट्टी की लवणता पर चर्चा करना, वन उन्मूलन की व्याख्या करना, ठोज अप्षिस्ट कोई भी कचरा किसी अपजल शोधन सयंत्र से प्राप्त अवमल और ठोज द्रव, अर्ध ठोज या गैस युक्त पदार्त ठोज अप्षिस्ट है, ठोज अप्षिस्ट के उधारण, बेकार टायर, पठ्युक्त अप्षिस्ट पदार्त यानि सेप्टेज, रद्धी सामागरी, लेटेक्स पेंट, उपसकर फनीचर एवं खिलोने, बेकार पड़ यंत्र एवं वाहन, वायू विलै पात्र यानि एरोसोल कैन, पेंट पात्र एवं संपीटित के सिलेंडर, ठोज अप्षिस्ट को मुख्यता तीन वर्गों में वर्गी क्रेट किया जा सकता है, जैव निमनी करण योग के, पुनश चकरण कूड़ा, जैव निमनी करण अयोग के, कर एवं संकतंसभान, क्या जैव बानिगग्स, चक्रे eerste जा मैं कंपथ्डान, जैव मुख्यासर यre व्र्गों में व्रगों, जैवद उेंग्सटित के सिलेंगंखे के जाई आGO है, जैव निमनी करणा समें है, जैव पिले वंने ओने जो आँ झाल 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 जैव निमनी करण योग के अपशिस्ट है अपशिस्ट भोजन, बगीचे का कच्रा, काघस एवं गत्ते से बना अपशिस्ट तथा जैव अपकर्श प्लास्टी कादी आम तोर पर पाए जाने वाले जैव निमनी करण योग के अपशिस्ट हैं. पुनश चक्रणिये पुनश चक्रणिये अपशिस्ट वा अपशिस्ट है जिसको नए उत्पादों में संसाधित किया जाता है ताकि उप्योगी समकरी की बरबादी रोकी जा सके. पुनश चक्रण के लाब बहुमुल्य संसाधनों की रक्षा के साथ साथ परियावरण संरक्षित करने में सहायक है. पुनश चक्रण से हम विश्व को सुन्दर और हरा भरा बना सकते हैं. इस तक्नीक से जैव निमनी करण योग के अप्षिष्ट को नश्ट किया जा सकता है. यह स्थानिय उद्योगों को बढ़ाव भी देता है. यह उर्जा की बज़त करता है. जैव निमनी करण अयोग के अप्षिष्ट जैव निमनी करण अयोग के अप्षिष्ट वो अप्षिष्ट है जिसका प्राकृतिक रूप से जैव अभघटन नहीं हो सकता है. इस अप्षिष्ट के कारण भूमी भराव यानि लेंड फिल में लंबे समय तक बने रहते हैं, जिससे रासाइनिक रिसाव दौरा भूजल संसाधनों के प्रदूशन का खत्रा बना रहता है. जैव निमनी करण अयोग के अप्षिष्ट के उधारण है. प्लास्टिक, काँच, धात्वें इत्यादी. कुछ खतरनाक रसाइन एवं विशाक्त पदार्थ यानि टॉक्सिंग भी गहर जैव निमनी करण योग के अप्षिष्ट हैं. प्लास्टिक अप्षिष्ट के उपायों का अध्ययन प्लास्टिक नाइलाउन जैसे कारबनिक बहुलकों की विस्तरित श्रंखला से बना एक क्रेत्रिम पदार्थ है, जिसे किसी भी रूप में ढाला जा सकता है. 57 वर्ष ये एहमद खान पिछले 8 वर्षों से प्लास्टिक का उत्पादन कर रहे हैं. लगभग 8 वर्ष पहले उनकी कमपनी ने पुनश चकरित प्लास्टिक से एक पॉली ब्लेंड नामक पौडर विक्सित किया. इस मिश्रं को तब गोलतार में मिलाकर सडकें बनाने के काम में लाया गया. इस प्रकार संपून प्लास्टिक कच्रे का प्रभावी ढंग से इस् चार, निदान, टीका करण एवं अनुसंधान गधिविधियों के दौरान उत्पन होता है. इस अफ्षिस्ट में पैकेजिंग सामगरी, महीन चालीदार कपड़े के टुकड़े, शरीर के अंग, रोग उत्पन करने वाले रोग जनक, तूटे कांच, पुरानी दवाएं, तरल एवं गैसीय रसाइन आते हैं. इसमें रेडियो धर्मी अफ्षिस्ट भी शामिल हैं. ये अफ्षिस्ट संक्रामक होता है, और यदि इससे वेक्यानिक धंग से ना निप्टा जाए, तो ये मानव स्वास्थ के लिए एक गंभीर खत्रा हो सकता है. इलेक्ट्रोनिक कच्रा जानी इकच्रा टेलिवीजन, कम्प्यूटर इत्यादी जैसे इलेक्ट्रोनिक उत्पादों के निप्टान को ये खच्रा कहते हैं अनोचि ढग से निप्टान होने की स्थिती में मानव स्वास्त एवं परियावरन को इन में से कुछ उत्पादों में नहित विशाक्त पदार्थों से खत्रा हो सकता है टेलिवीजन में सीसा, पारा, कैड्मियम इत्यादी होते हैं सभी एनलोग टेलिवीजन की ट्यूब में सीसा पाया जाता है सीसा मनुश्यों, विशेशकर बच्चों के लिए अत्यांत हानी का रख होता है पारा तो अल्प मात्रा में भी विशाक्त होता है ये मस्दिशक एवं गुर्दों को नुकसान पहुँचा सकता है लंबे समय तक कैड्मियम के संपर्क में रहने की स्थिती में किसी व्यक्ति के गुर्दे, यकृत, एवं हड्डियां ख्षती ग्रस्थ हो सकती है क्रिशी रसायन एवं उनके प्रभाव क्रिशी रसायन वे रसायनिक पदार्थ हैं जिनका इस्तिमाल कृशी में कीट नाशक, उरवरक, मृदा उपचारक इत्यादी के रूप में किया जाता है। कृशी रसाइन के प्रकार उरवरक ये वो पदार्थ हैं जिनका प्रयोग भूमी की उर्वरक्ता को बढ़ानी के लिए किया जाता है ताकि उबच में व्रित्थी हो। उर्वरक के रूप में मुख्यता प्रयोगत होने वाले योगिक फासफोरस, नाइटोजन एवं पोटेश्यम हैं। चूने और अमल के रूप में परिवर्टित करने वाले पदार्थ। भूमी में बुई गई फसलें या तो अति अमलिये होती हैं या अतिकशारिये। भूमी की अमलता या खशारता की वजह से फसलें भूमी से उचिद पोशन क्रहन नहीं कर पाती हैं। भूमी में चूना युक्त यौकिक डाल कर उसकी अम्रिता को दूर किया जा सकता है। क्रिशी रसाइन के प्रकार म्रिदा उपचारक इस प्रकार के पदार्थ मिट्टी की वातन एवं जल धरंग शमता को बढ़ा कर मिट्टी की दशा को सुधारते हैं। म्रिदा उपचारक के निर्मान में गोबर की खाद फसल के अफशेश इत्यादी का प्रयोग किया जाता है। कीट नाशक कीटों अवांशित पाउधों इत्यादी के नाश के लिए प्रयोगत रसाइनों को कीट नाशक कहते हैं। एंटिबायोटिक हार्मोन आदी जैसे कुछ रसाइनों का प्रयोग पशुपालन में भी किया जाता है। जैव खेती का केस अध्यान जैव खेती का महगा होना और सस्ता होना इस बात पर निर्भर करता है कि आप कहां पर रहते हैं। भारतिय किसान जैव खेती का अनुसरण कर रहे हैं। भारतिय किसानों की आर्थिक इस्थिती मजबूत ना होने के कारण उनके पास क्रिशी के लिए केवल जैवी कुरवरक तथा कीट नियंतरक साधन ही उपलप्थ हैं। रमेश चंद्र डागर ने सभी क्रिशी प्रक्रियाओं को एक श्रिंकला में प्रबंधित किया जो की एक दूसरे को सहरा प्रदान करती हैं तथा निर्वेहनिये विकास का पालन करती हैं। रेडियो सक्रिय अप्षिष्ट रेडियो सक्रिय अप्षिष्ट ऐसे अप्षिष्ट पदार्थ हैं जो की एक निश्चित मात्रा से उपर रेडियो धर्मिता होने पर प्रदूशित हो जाते हैं। मनिश्य पर रेडियो धर्मी पदार्थ का प्रभाव बहुत हलका हो सकता है, जैसे त्वचा का लाल हो जाना, तथा कभी-कभी ये चिंता जनक भी हो सकता है, जैसे कैंसर या मृत्यू हो जाना. मानव शरीर को होने वाली ख्षती निम्न दशाओं पर निर्भर करती है, विकरण उद्भासन की मांत्रा पर, विकरण उद्भासन के समय की अवधी पर, और विकरण के प्रकार पर. विकरण की कम मात्रा के उद्भासन से कैंसर के बढ़ने की संभावना अधिक होती है, अथवा जनन ख्षमता में कमी आती है. व्यसकों की तुल्ला में बच्चे विकरण के प्रती अधिक समवेदन शील होते हैं. ग्रीण हाउस प्रभाव एवम विश्ववया पी उश्णता वायू मंडल में उपस्तित कैसें जो की सूरे के विकरण को अफशोशित करती हैं तथा अवरक्त क्रणों को उससरजित करती हैं के द्वारा प्रित्वी की सतह का गर्म होना ग्रीन हाउस प्रभाव कहलाता है वायो मंडल में उपस्ते जैसें जैसे की जलवाश्प, कारवन डाय ओक्साइड, क्लोरो फ्लोरो कारबन, नाइटरस ओक्साइड, मीथन आदी, ग्रीन हाउस कैसे कहलाती हैं वैश्विक उंश्टता ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण प्रिद्वी की सतह के तापान में व्रिद्धी होने को वैश्विक उश्टता के प्रभाव वैश्विक उंश्टता के कारण वातावरण की नमी को वहन करने की शमता में व्रिद्धी हो सकती है वैश्विक उश्णता के कारण प्रबल अकाल एवं बाढ़ की बारंबारता में वृध्धी हो सकती है रोगाणों के वागूं जल जन्ने रोग जनकों इत्यादी में वृध्धी के फलसो रूप उश्ण कठी बंधिये एवं सम्शीतो श्ण देशों में मनिश्विकों होने वाले रोगों में वृध्धी होगी वैश्विक उश्णता के कारण हिमनत पिखलते हैं जिसके भलसरूप समुद्र का जलिस्तर बढ़ जाता है वैश्विक उश्णता के कारण तापमान का पराज बदल जाता है इस परिवर्तन के कारण जीवों के उच्च और अंक्शाक्षिये वितरण पर प्रभाव पड़ता सम्ताप मंडल में ओजोन अवक्षय सम्ताप मंडल में इस्थित ओजोन चीवधारियों को हनीकारक पराबैगनी विकरनक कुप प्रभावों से रक्षा करने में एक प्रमुग भूमी का निभाती है कई प्रकार के प्रदूशक सम्ताप मंडल में प्रवेश कर ओजून परत का अवक्षय करते हैं इन प्रदूशकों में CFC, मीथेन, नाइटरस ऑक्साइड इत्यादी शामिल है ओजून परत को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाला एजेंट CFC है ये पराबैगनी विकरण की उपस्तिती में सक्रिय क्लोरीन उत्पन करता है ओजोन अवक्षय के प्रभाव पराबैगनी विकरण में वृद्धी से मोतिय बिंद तथा तोचा कैंसर होने का खत्रा बढ़ जाता है इससे प्रती रक्षक प्रणाली की कारवाही घड़ जाती है पराबैगनी विकरण में वृद्धी से जीवधारियों में अस्थित नुकलियक अम्ल को नुकसान पहुंचता है पराबैगनी विकरण पादप पलवक यानी फाइटो प्लेंक्टन एवं पौधो में प्रकाश संशिलेशन की प्रक्रिया को बाधित करता है जिसके फल सरूप आहार श्रिंखला प्रभावित होती है संसाधन के अनुचित प्रयोग और अनुचित अनुरक्षन द्वारा निमनी करण प्राकृतिक संसाधनों का निमनी करण इस प्रकार होता है म्रिदा अप्रदन और मरुस्थली करण उपरी उर्वर म्रिदा के एक्षरण को म्रिदा अप्रदन कहा जाता है किसानों के लिए वर्षा की बूंदें एक समस्या हो सकती हैं यदि ये खाली पड़ी मिट्टी पर गिरें वर्षा के कारण मिट्टी बह जाती है तथा शेश भाग हवा में विलीन हो जाता है उपजाओ या बंजर जमीन की अबाधित चराई, बारंबार तहन, अधिक खेती जैसे मानविय क्रिया कलाब से मिट्टी को अनुपजाओ बनाना मरुस्थली करण कहलाता है जला क्रांदी और म्रिदा लवन्ता म्रिदा का जल से संप्रिक्त होना जला क्रांदी कहलाता है जला क्रांदी से लवन्ता की प्रक्रिया शिरू होती है लवन्ता से तातपर्रे म्रिदा में सोडियम, मैगनीशियम एवं केल्शियम के विले लवनों का इस हद तक एकत्र होना है कि मिट्टी में और वर्ता बहुत कम रह जाए पौधों की जड़ों में लवन की बड़ी हुई मात्रा जड़ों की आसपास की मिट्टी से जल खींचने में रुकावट डालती है वन उन्मूलन वनों के विनाश को वन उन्मूलन कहते हैं विश्व के खास कर कटी बंधिये देशों के वनक्षेत्र में तेजी से कमिया हो रही है वन उन्मूलन के मुख्यकारण जनसंख्या विसफोट मानवने खेती, आवास, कारखाने एवं अन्ने कारियों के लिए व्यापकिस्तर पर वनों का नाश कर दिया है अंदा धुंद चराई अंदा धुंद चराई से मिट्टी को नुकसान पहुँचता है नाशक जीव कई प्रकार के नाशक जीव वा कीडे पेड़ों की पत्तियों को खा कर तथा बीमारी फैला कर पेड़ों का नाश कर देते हैं जंगल की आख ये आख पूरी तरह विकसित पेड़ों उनके बीचों का नाश कर देती है ये जानवरों के लिए भी उतनी ही खतनाक है मौसम अपनी चरम स्थितियों में मौसम जैसे गर्मी तूफा नित्यादी वनू का नाश कर देते हैं वन उन्मूलन के प्रभाव वन उन्मूलन के फलसोरूप पहस्ती प्रजातियों के परियावास समाप्थो गए हैं वन उन्मूलन के फलसोरूप जलवायू परिवर्तन होता है वन उन्मूलन से सुरी की रोशनी को रोखने वाली छतरी का नाश भी होता है जिसके भल स्वरूप पौधों एवं पशों का जीवन प्रभावित होता है वन उन्मूलन के कारण वनस्पती एवं प्राणी जगत का नाश होता है वह प्रक्रिया जिसमें काटे गए वनों को फिर से लगाया जाता है पुनर्वनी करण कहला दी है वन सनक्षण में लोगों की भागिदारी एक अध्यान वन सनक्षण में लोगों की भागिदारी का एक उधारण है चिपको अंदोलन पहला चिपको अंदोलन अप्रेल सन 1973 में शुरू हुआ और अगले पांच वर्षों में ये ततकालीन उत्तरप्रदेश में हिमाले के कई जिलों में फैल गया गाउवाले व्रिक्षों की रक्षा के लिए व्रिक्षों से लिपट कर खड़े हो गए च्या आप जानते हैं? उपग्रह से प्राप्त नए आकड़ों से पता चलता है कि अंटाक्टिकाल में सी आईस यानि समुदरी बर्फ वास्तों में बढ़ रही है सुंदर लाल बहुगुणा चिपको अंदोलन के एकनेता थे जिन्हें 1980 में पद्म शिरी सम्मान, 1987 में राइट लिवली हुट सम्मान तथा सन 2009 में पद्म विभूशन से विभूशित किया गया सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं किसी भी प्रकार का कच्रा तथा एक अप्षिस्ट जल उपचार सयंद्र से प्राप्त अबमल ठोस अप्षिस्ट कहलाता है ठोस अप्षिस्ट को तीन मुख्य प्रकारों में भाणडा जा सकता है जैव निमनी करण योग के पुनश चक्रणिये तथा जैव निमनी करण अयोग के टेलिवीजन कम्प्यूटर इत्यादी जैसे इलेक्ट्रोनिक उत्पादों के निप्टान को यी कच्रा कहते है प्रिफ्वी की सतह के वातावरण में महजूद कैसों के सौर विक्रण को रूक लेने तथा अवरक्त विक्रण उस सर्जित करने की कारण गर्म होना Green House प्रभाव कहलाता है वायू मंडल में मौजूद कैसों को Green House कैसे कहते हैं Green House प्रभाव की कारण पृत्वी की सतह के तापान में पृत्वी होने को वैश्विक उश्णता कहते हैं ओजोन परत को सबसे ज्यादा नुकसान पहुचाने वाला एजेंट CFC है। ये पराबैगनी UV विकरन की उपस्तिती में सक्रिय क्लोरीन उत्पने करता है। सबसे उपरी मृदा जो की बहुत उर्वर होती है, इसका हटाया जाना मृदा अपरदन कहलाता है। उपजाओ जमीन ये बंजर जमीन का अबादित चराई, बारंबार तेहन, अधिक खेती करने जैसे मान वहे क्रिया कलापों द्वारा मरुस्थल में परिवर्तित हो जाना मरुस्थली करन कहलाता है। मृदा का जल से संप्रिक्त होना जला क्रांती कहलाता है, जल ग्रस्तता की कारण लवर्ता की प्रक्रिया शिरू होती है। वनों के विनाश को वन उन्मूलन कहते हैं वह प्रक्रिया जिसमें साफ किये गए वनों को फिर से लगाया जाता है पुनरवनी करन कहलाती है